दिल्ली में दुबारा से लोकडाउन नहीं लगेगा आपको बता दें कि एक दिन पहले ही मुख्या मंत्री अर्विन केजरिवाल ने इसके संकेत दिये थे हलाकि बुधवार को डिप्टी सीएम मनीश सिसोधिया ने कहा कि हमारा लोकडाउन लगाने का कोई इरादा नहीं है वहीं उपराज जेपाल अनील बैजल ने दिल्ली में होने वाली शादियों में महमानों की संक्या दोसों की जगहें सिर्फ पचास रखने के केजिवाल सरकार के प्रस्ताव को मन्जूरी दे दी है ये पाबंदी कितने दिन के लिए होगी ये साफ नहीं है हलाकि इस से दिल्ली के वेडिंग मार्केट पर असर पड़ सकता है इस साल नवेंबर दिसंबर में शादियों के साथ बड़े मुहूरत है 25 नवेंबर को देवोठनी एक आदशी के दिन से शादियों का सीजन शुरू होगा डिप्टी सीम सिसोधिया ने बुधवार को कहा कि वह दुकानदारों को यह भरोसा दिलाना चाहते हैं कि उन्हें डरने की जरूरत नहीं है हम चाहते हैं कि आपकी दुकाने खुली रहें अगर जरूरत पड़ती है तो कुछ बाजारों के लिए नियम बदले जाएंगे हमने केंदर से यही गुजारिश की है लेकिन किसी भी तरह का लॉकडाउन नहीं लगेगा एक दिन पहले सीम केजडिवाल ने कहा था कि यदि बाजारों में मास्क पहनने और सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन नहीं किया जा रहा और वह जगे कोरोना होट स्पोर्ट बन सकती है तो ऐसे बाजारों को कुछ दिनों के लिए बंद करने की इजाज़त मिलनी चाहिए केंदरों को ऐसा प्रस्ताव भेजा जा रहा है इसके ये माएने निकाले गए कि दिल्ली में बाजारों के लिए लोकडाउन लग सकता है दिली हाई कोर्ट ने सारवजनिक तोर पर छट पूजा पर रोक लगाने के केजरीवाल सरकार के फैसले को बरकरार रखा है श्री दुर्गा जन सेवा ट्रस्ट ने 20 नवंबर को सारवजनिक छट पूजा की इजाज़त मागी थी इस पर हाई कोर्ट ने कहा लगता है कि पिटिशनर कोरोना के हालात से वाकिफ नहीं है उन्हें शहर के किसी भी हिस्से में छट पूजा कार्यक्रम करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती क्योंकि बड़े आयोजन सुपर स्प्रेडर बन सकते हैं दिल्ली में सार्वजनिक छट पूजा पर प्रतिबंदे लगाने के दिल्ली सरकार के फैसले पर राजनीती भी हो रही है इस मुद्धे पर भाजपा सांसद मनो सिवारी तल्क हो गए ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को खिलिक कर हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सुप्स्क्राइब करें थैन्ने वारी JBD Banquets Enterprise